Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे chocolate Oreo pastry, जिसे बनाना बहुत आसान है। सिर्फ दो इंग्रेडिएंट से हम ये टेस्टी सी मार्केट जैसी पेस्ट्री बना के तैयार कर लेंगे। तो चलिए इसे बनाते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने तीन पैकेट्स ओरियो बिस्किट्स लिए हैं। दस रुपये का ये एक पैकेट है, आप चाहे तो तीस रुपये वाला एक पैकेट भी ले सकते हैं। बिस्किट्स को हम निकाल लेंगे। तो यहाँ मैंने ये सारे बिस्किट्स को बाउल में निकाल लिया है। इसके अब हम क्रीम को अलग कर देंगे और इसे दूसरे बाउल में रखते जाएंगे। क्रीम का हमें बाद में यूज़ करना है, तो एक एक करके हम सारे बिस्किट से क्रीम अलग कर लेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने सारे बिस्किट से क्रीम निकाल ली है। क्रीम वाले बाउल को हम साइड में रख देते हैं और इन बिस्किट्स को हम छोटा-छोटा तोड़ लेंगे। फिर हम इसे जार में डाल के इसका एक फ़ाइन पाउडर बना लेंगे। यहाँ मैंने इसका फ़ाइन पाउडर बना लिया है। आधा कप मैंने यहाँ दूध लिया है। दूध हमें थोड़ा-थोड़ा इसमें डालना है और इसका एक लम्स फ्री बैटर बना के तैयार कर लेना है। तो ये आप देख सकते हैं हमारा एकदम स्मूथ बैटर बनके तैयार हो गया है। आधा कप हमने जो दूध लिया था उसमें से भी हमारा थोड़ा सा दूध बच गया है। अब इसमें हम वन टीस्पून बेकिंग पाउडर डालेंगे। जी हाँ, आपको बेकिंग पाउडर डालना है, आपको बेकिंग सोडा यहाँ नहीं डालना है। बेकिंग पाउडर की जगह आप one teaspoon Eno fruit salt भी डाल सकते हैं और इसे डाल के ओवर मिक्स नहीं करना है। तुरंत हम इसे ग्रीस किए हुए पैन में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसे एक बार हम अच्छे से फैला के टैप टैप कर लेंगे। यहाँ मैंने तवे को भी पाँच मिनट के लिए प्री हीट कर लिया था। इसके ऊपर हमने हमारा ये पैन रख दिया है। इसे कवर कर देंगे और दस मिनट के लिए बेक होने देंगे। हम हमारी क्रीम को भी तैयार कर लेते हैं। तो इसमें हम वन टेबलस्पून जितना दूध डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है जिससे कि एकदम क्रीमी टेक्सचर में आ जाए। आप इसे चाहे तो बीटर से भी मिक्स कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं क्रीम और दूध आपस में अच्छे से मिक्स हो गया है। यहाँ मैंने थोड़ी सी डार्क कंपाउंड चॉकलेट को डबल बॉयलर में मेल्ट कर लिया है, ये डाल देंगे जिससे कि हमारी क्रीम चॉकलेट फ्लेवर की बन जाए। आप चाहे तो बिना चॉकलेट के भी बना सकते हैं। इसे डाल के भी हम अच्छे से मिला लेंगे जिससे कि दोनों आपस में अच्छे से मिल जाए। तो ये आप देख सकते हैं अच्छे से मिल गया है। इसे अब हम दस मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे जिससे कि ये अच्छे से सेट हो जाए।
दस मिनट हो गए हैं, केक को भी चेक करेंगे। तो यहाँ अब हम टूथपिक इंसर्ट करेंगे, एकदम क्लीन आ रही है, इसका मतलब केक हमारा अच्छे से बेक हो गया है। गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इसे नीचे उतार के ठंडा होने देते हैं। कुछ देर बाद केक भी हमारा अच्छे से ठंडा हो गया है। चलिए इसे अब हम डीमोल्ड कर लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कितनी आसानी से हमारा केक डीमोल्ड हो गया, एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है ये। इसे अब हम स्क्वायर शेप में कट कर लेंगे। आप चाहे तो शुरू में ही इसे स्क्वायर शेप वाले केक टिन में बना सकते हैं, बट अगर आपने इस तरह राउंड शेप में भी बनाया है तो हम इसे ऐसे स्क्वायर शेप में कट कर लेंगे और बाद में हमने ये जो साइड्स कट किए हैं इसे हम केक में ही यूज़ कर लेंगे। साइड्स के ये पार्ट्स हम हटा देंगे। ये आप देख सकते हैं एकदम सॉफ्ट हमारा ये केक बनके तैयार हुआ है और ये हमारा स्क्वायर शेप का हमें पेस्ट्री के लिए पोर्शन मिल गया है। इसे हम सेंटर से एकदम इक्वल पार्ट्स में कट कर लेंगे। चलिए अब इसकी हम फ्रोस्टिंग करते हैं। क्रीम को भी हमने फ्रिज में से निकाल लिया है, ये अच्छे से सेट हो रही है। इसे हम एक पाइपिंग बैग में फिल कर लेंगे जिससे कि हम इसे आसानी से हमारी पेस्ट्री पे लगा सकें। तो यहाँ अब हम पेस्ट्री के एक पार्ट पे हम ये अच्छे से क्रीम लगा देंगे और इसे इवनली फैला देंगे। आप चाहे तो इसे पैलेट नाइफ से भी स्प्रेड कर सकते हैं, बट ये नाइफ से भी इजीली हो जाता है तो हम इसे नाइफ से ही कर देंगे। इसके ऊपर अब हम हमारा ये दूसरा पोर्शन रख देंगे। ये आप देख सकते हैं, सेम ऊपर भी हम क्रीम अप्लाई कर देंगे। मैं यहाँ साइड्स कवर नहीं कर रही हूँ। इसे भी हम अच्छे से इवनली फैला देंगे। तो ये एकदम झटपट बनने वाली हमारी oreo pastry बनके तैयार है। डेकोरेट आप इसे कैसे भी अपनी पसंद से कर सकते हैं। जो हमारे पास केक बचा था उसी से ही मैंने क्रम्स बना लिए हैं, तो उसे हम इसके ऊपर डाल देंगे। तो ये हमारी oreo pastry बनके तैयार है। आप देख सकते हैं कितनी यम्मी लग रही है। इसे भी अब हम डिवाइड कर देते हैं। आपको मेरे काटने से ही पता चल रहा होगा कि कितनी सॉफ्ट और क्रीमी हमारी ये पेस्ट्री बनके तैयार हुई है। बनाने में भी बहुत आसान है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, मैंने इसे सर्व कर दिया है। आप देख सकते हैं कितनी यम्मी और टेम्पटिंग हमारी ये oreo pastry लग रही है।
आप इसके ऊपर कोई भी स्प्रिंकल्स या केक डेकोरेटिव आइटम्स जो भी हो वो आप डाल सकते हैं। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।